कि जो महत्मा है उसका फर्स्ट बेबी दिखाओ अभी मन्यू कहां पे चला गया कहां पे चला गया आप लोगों के सवाल पे सवाल आया जा रहे मैं आपको बताता हूं अभी मन्यू गया कहां वो शर्त यह है कि आपको इस वीडियो पर करने है 5000 लाइक यह रहा हमारा नया अब पतानी माइक का कुछ गलिच हो गया पतानी क्या हुआ मैं जाकर एडिट करने मेठा अवाजी नियारी फिर से आया हूं संडे कि यह शूट करने के लिए और अभी हमारी गाह यहां पर आ गई है और थोड़ा से लेट हो गया संडे कियो ने अभी पतानी किस ताइम तक अपलोड होता है कब तक आपके पास में आता है पर आहां लाइक शेयर करते ना भई डबल से मेनत कर रहा हूं और आपको दीगे गई सही तो चलो भई इसक्योने को शुरू करते हैं और सबसे पहला कोश्चन जो हमारे पास में आया है और सबसे ज्यादा लोगों ने इसका नाम क्या रखना है और अभी तक इसका कोई भी नाम हमने नहीं रखा है यह जहां पर था वहां पर इसका नाम पता नहीं मुझे क्या था पर हां यहां पर इसका दूसरा नाम रखेंगे और पहले तो में गेट लगा देता हूं गेट लग गया है हां और रही बात इस मात्मा है उसका फर्स्ट बेबी दिखाओ तो पहले तो मैं आपको हमारी मात्मा दिखा देता हूँ बहुत सारे लोगों को पता होगा हमारी मात्मा ने अभी थोड़ टाइम पहले पारवती को जनम दिया है पर जो सबसे फस्ट टाइम में हमारे फार्म पर दिया था देखो म परवती को जनम दिया है जो कि यहां पे बेटी है उर इसने पहली बार मेरे फार्म पर लीला को जनम दिया था जिया हमारे फार्म की लीला यह देखो बही यह तो पूरा करने लग गया फार्म पे कबजा तो चलो भई हम बढ़ते हैं नेक्स कोशन के उपर फटाफट से तो भई फटाफट से नेक्स कोशन के उपर चलते हैं तो यह हमसे पूछ रहे हैं अमरांध भाई भाई आप चार साल पहले से वीडियो बनाना आपने बहुत जादा मेहनत की है आपके 10 लाग नहीं 20 लाग सुस्क्राइबर होने चाहिए धन्यवाद भाई होने चाहिए हो जाएंगे कोई बात नहीं राम भाहिया आप अपने बारे में कुछ बताईए आप कहां तक अपने क्लास की है और अपने फार्म को ड्रोन से दिख लिए श्रण और उसके बात में नहीए तीन साल शाल को यह निया लिया मतलब तीन साल और उसके बात मैंने ड्रोप दे दिया थड्ड इयर में क्योंकि वीडियोस का कामहलेज बहुत जाता हो गया था और मुझे उधर को इंट्रेस लग नहीं राता इसलिए मैंने drop दे दिया 30 year में और अगर farm और अगर गाउं को drone की दिखाने वाली बात है तो मैं अपने farm को पूरे farm को drone से दिखाने के लिए तयार हूँ और पूरे गाउं को भी पर मेरी एक शर्त है वो शर्त यह है कि आपको इस वीडियो पर करने है 5000 लाइक जी हां दोस्तों अगर 5000 लाइक इस वीडियो पर आगए इस लोग पर आगए हमारे तो मैं अपना farm पूरा ड्रोन से दिखाऊंगा जहां तक हमारी गाए चरने के लिए जाती वह जगा भी दिख पूरा गाउं दिखाऊंगा तो आप टेंशन मतली यह पूरा गाउं दिखाऊंगा तो हाँ पांजा लाइक कर दीजिए अगर आपको मेरा पूरा farm और गाउं ड्रोन से देखना है तो बढ़ते हैं next question के ऊपर तो यह हमसे पूछे हैं यह हमसे पूछ रहे हैं कार्तिक जी इनों ने न मुझे एक comment में 5 question पूछ लिए यार देखो एक में 5 question पूछे हैं तो सबसे पहला हमसे यह question पूछ रहे हैं भाई आप गीर के अलावा कोई और नसले के ऊपर reading करने का सोच रहे हैं देखो अभी तक तो नहीं सोच रहे हैं क्योंकि हम गीर में अभी अभी अच् पास में विवस्ता अच्छी हो जाएगी चलो दूसरा question यह हमसे पूछ रहे हैं ना भाई आप नए नंदी का नाम कब रखोगे और क्या रखोगे तो उसका जवाब तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि उसका हम रखेंगे जरूर से तिसरा question यह पूछ रहे हैं आपक जो कि यह रहा जो कि अभी अपने आपर तयार हो रहा है यह देखो बगली क्या ले यह देखो तो यह तयार हो रहा है अभी बाकी अभी अपने farm पर कोई नंदी है नहीं चलो तो अब इनके चोथे question के ओपर चलते हैं फटा फट से तो चोथा question यह पूछ रहे हैं आपके farm पर कुल कितनी गाएं तो अगर कुल गायां के बारे में बात करें बड़ी गायां के बारे में तो वह 18 से 20 पांचवा प्रशन यह हम से पूछ रहे हैं भाई आप कहां से हो और आपके गाउं की सेर की वीडियो डालो तो मैं कहां से हूँ आपको तो बहुत सारा लोगों पत और अगर आप मेप पे और गूगल मेप पे सर्च करोगे तो आपको मिलेगा वीरा खेडी तो वह हमारा गाउं है और रही सेर वाली वीडियो की बात तो करा देंगे बिलकुल अगर पांस जाल लाइक आ गए तो दोनों चीजे हो जाएगी चलो एक साथ में चलो भई हबढ गया है सबसे ज्यादा फर्स टाइम में बश्रियों में किसने सबसे ज्यादा दूद दिया है पिक माई कोश्चन तो सबसे पहले अगर बात करें फस्ट लेक्टेशन में तो फस्ट लेक्टेशन में चलो में लेकर आपको दिखा देता हूं कि किसने हमारे फार्म पर सबसे ज्यादा दूद दिया था इन सब का मैसे फस्स लेक्टेशन में बात करें ना तो जीत का रिकोर्ड बहुत बढ़िया है जीत ने भी बहुत अच्छा दूद दिया है और अगर उधर में बात करें तो मोहीनी मोहीनी ने भी बहुत बहुत अच्छा दूद हमारे आपर दिया है फस्ट एलेक्टेशन के अगर बात करें न तो अभी भी यार यह टोप में चल रही है यह देखो यह रही जो कि हमारी मिंडी की बशुड़ी है चलो भई तो यह भी मैं आपको बता दिया अब बढ़ते हैं से अगले कोशन के ऊपर देखो मेरे पास में से बूल निकल के गया वैसे अर्जुने ना अब थोड़ा सा डरने लग गया मतलब इतनी उसकी पावर नहीं चलती है वह मतलब अकेले से अकेले खड़ा रह जाता है कहीं भी तो चलो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन के लेका राओ उपर भाई आपको पता है ना भी कितना कंजस्टेड यहां पर जगा है बहुत साहे लोग मुझे बोल रहते हैं ना राम भाई मतलब यहां पर जगा कम पढ़ रही है बड़े बश्चिडे और बश्चिडिया साथ में रह रही है तो देखो आपको खुद को प सब को बढ़िया से रखेंगे फिर मजे आएंगे यार फाम पर तो मेरी इक्षा भी दिल से एक्षा है कि अपना फाम जल्दी बन जाए और जितनी भी दिक्कत है ना वो सारी सोल हो जाया यही मैं चाहता हूं और रही होट की बाद तो मुझे बहुत प्यारा मतलब बहुत यहाँ सारा पैल वऋ सारे लोग बोल रहे हिए राम यहां पर तो नहीं भी आप यह इटनी इतनी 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 ऐस देखिट तो पहले उसाब समने फार्म नी बनाया था और अभी थोड़ा होने लग गया थोड़ा कंजस्टेट होता है पर इतना नहीं हो रहा है और रही बाद बड़े बशुड़ों और बशुड़ों की तो यह छोटे बशुड़ों को नहीं मारती है कुछ-कुछ कभी-कभी थोड़ बहुत मस्ती वस्ती में जैसे उसको लग गई थी पर ऐसे कोई दिक्कत नहीं है देखो बड़े बच्ड़े और छोटी बच्ड़े अभी रहती है पर इतना नहीं ड़ती है यह गुमती आराम से और इनकी माँ भी पास में रहती है तो वैसा वह भी नहीं ड़ती है जादा चलो भई अब बढ़ते हैं फटाफट से नेक्स्ट कोश्चन के उपर क्यों एने पसंद आ रहा हो तो भई लाइक शेयर कर दे ना फटाफट से तो नेक्स्ट कोश्चन हमसे पूछ रहे हैं अंशुल जी शुकला तो इन्होंने हमसे क्या पूछा है बता है तिल्लू और हा हमारी हाती है और इसकी बशिडी थी तिल्लू जिसने हमारे फार्म पर एक शांदार मतलब मेरे फार्म पर नहीं मतलब बच्चा देनी की तयारी में थी और हमारे फार्म पर जगा नहीं थी इसलिए हमने उसको यहां से दे दिया था तो वहां पर जाकर उसने शांदार बश अब है नेक्स कोश्चन पूछ रहा हम से जय भाई आपको कौन सी बच्डी सबसे ज्यादा अच्छी है अगर मुझे सबसे अच्छी बच्डी के बारे में अगर पूछोगे ना तो मेरी मेरी उंगली किस साइड जाएगी बता है किस साइड किस साइड किस साइड यह ब्लेक यार यह चाहे black वाली मुझे कितनी भी क्योना डरे पर मुझे वो बहुत प्यारी लगती उस साइड वाली देखो वो देखो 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 कितनी प्यारी है यार और रही बात सुर्वी मुझे बहुत पसंदे़ अगर एगर वैवरेलरिट की बात करें आख दोनों में नेक्स कोशन के उपर तो यह हम से पूछ रहा है तेज सिंग पवार तो देखो मैंने ना कल वाली वीडियो में छोटा सा प्रेंग आप लोगों के साथ में कर दिया उसके लिए सोरी मुझे यह जानना दाना कियार कितने लोग अपने फार्म से अच्छे से जूड़े मुझे तो झूड़े में ना चीए तो इन्हों ने यह पेस्ट कॉड़ के तो इसे आप लिए बुच्चा इंद में लोग से जी पवार इन्हों ने यह बोला यार गायत्री और गुन्नुकी तो शात में बच्चा दिया था ना तो देखा उनको पता है तो ऐसे आप भी जूड़े हमारे साहत में क्यूंकि हम आपके लिए डेली टहल रहें तो जुड़े रहो तो मैंने कल छोटा सोक्र फ्रेंग आप लोगों के साहत में कर दिया कहां पर का र्ली यह रही यह ठील हमारी रूट यह तो यह यह रही जो हमारे मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखो भई और रही बात हाथी की तो हाँ हाथी बच्चा देने वाली है आती बहुत प्यारी है यह वाइव बढ़ते हैं next question के उपर तो यह हमसे पूछ रहे हैं अंकी जी भाई आपसे मिल सकता हूँ क्या में अरे भाई बिल्कुल मिल सकते हैं आज आओ अपने फार्म पर एड्रेस तो मैंने आपको बताई दिया आज आओ मिल लेंगे और शेखर गेमिंग हमसे पूछ रहे हैं राम भाई अभी मन् आप लोगों के सवाल पर सवाल आया जा रहे हैं मैं आपको बताता हूं अभी मन्यू गया कहां पर हमारे पापा ने उनके दोस्त हैं उनको वहाँ पर बीडिंग के लिए बूल चाहिए था तो वह बले कि हमें चाहिए आप दे दो हम उसे तयार कर लेंगे तो मेरे पापा यह से पालन पोशन नहीं हो ना मतलब नहीं हो रहा है तो जैसा मैंने आपको बता है वीडियो के स्टार्टिंग में कि अभी हमारे फार्म पर जगा की बहुत सोटे चले मिलब जगा नहीं है तो इसलिए थोड़े बड़े बश्ड़े भी हमारे यह पर रहे बगली नो और यह कभी-कभी मस्ती करते हैं और कभी-कभी नहीं करते हैं इदर लगा लोगे बिटाप तो कभी-कभी यह करते हैं और एक ही बार मेरे आपर तो एक ही बार उसको लगा यह बाकी तो आस तक नहीं करा और पता नहीं इसको इतनी मस्ती क्यों चड़ी थी उस दिन जो कि उस ब भाग रहते हैं और इसने उठा के उसे फेक दिया और यह मस्तिक और बहुत ज्यादा यह बाकी हमारे फार्म पे नहीं करते हैं और एक वह बलेक वाली है बाकी तो नहीं करते हैं तो चलो भाई आप बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन के उपर तो आशिश भाई हमसे पूछ रहे ना भाई गुन्नु कहां से लेकर आए थे तो गुन्नु के अगर बात करें तो हमारी जितनी भी आए आपको बता है ना सारी अवले ठाकुर मंदिर चोटीला गुजरास से आई हुई है तो हमारी गुन्नु भी वहीं से आई थी और गुन्नु थोड़ी से स्पेशल जड़ रही बात रही बात अगर कुछ लोगों के कोशन नहीं आए है तो कोई दिक्कत नहीं है अगले संडे की वहने में पूछ लेंगा अब हम ट्राइ करेंगे ना हर वीक लाते ना अभी बहुत लेट हो गए थे पर अब नेक्स ताइम से ध्यान रखेंगे आप लाइक शर हम देमा ट्राम